Hello friends, welcome to the another video. हमारा डेली एनालिसिस वीडियो है जो कि हमारा मंडे के लिए होगा। लास्ट वीडियो में हमने जैसे बात की थी nifty और bank nifty को लेकर कि मार्केट एक रिवर्सल ले सकता है, मैं मार्केट में बुलिश हूँ। जैसा मैंने कहा था, इस लेवल से एग्जैक्टली सेम मार्केट ने रिएक्शन दिया है अपसाइड की तरफ और एक नया new all time high nifty ने यहाँ पर लगा दिया है आज। nifty जो है वो bank nifty से थोड़ा ज़्यादा बुलिश है। Bank nifty को यू टर्न लेने में थोड़ा टाइम लग गया बिकॉज उसका डिमांड जोन जो है प्रॉपर उसमें कल प्राइस आई नहीं थी। आज प्राइस ने एक गैप डाउन दिया और प्रॉपर डिमांड जोन में ओपन होकर एक अच्छा कंटिन्यूशन में बाइंग साइड पे एक मूवमेंट दिखा दिया है। अब यही मूवमेंट कंटिन्यू रहने के पूरे पूरे चांसेस है। वो क्यों रहेगा इसका भी रीज़न मैंने लास्ट वीडियो में बता दिया था। तो नेक्स्ट वीक के लिए भी हमारा इसमें डायरेक्शन अप साइड के लिए ही होगा। आप किसी भी स्टॉक या किसी भी, अ, अदर इंडेक्स में अगर ट्रेड करना चाहते हो तो वो बुलिश साइड ही अपना व्यू रखे उसमें। Bank nifty की अगर बात करें तो प्राइस इस रेंज पर 51,600 के आसपास एक बार रुक सकती है, जो कि प्राइस में इस मोमेंट के बाद एक छोटा सा पुल बैक आएगा और फिर अप ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा। उसके बाद प्राइस को रोकने के लिए एक छोटा सा लेवल ये भी है 52,400 का, यहाँ पर भी प्राइस थोड़ा बहुत रुक सकती है और उसके बाद प्राइस कंटिन्यू अप ट्रेंड में रहने के पूरे चांसेस है। उसके बाद बात करते हैं कुछ स्टॉक्स की जिनमें आप ट्रेड कर सकते हैं मंडे को। उनमें से सबसे पहला स्टॉक है माझगांव डॉक। ये स्टॉक मेरे लिए बहुत स्पेशल है क्योंकि इस स्टॉक को मैंने जब ये 400 की रेंज पर चला करता था, यहाँ पर मेरी मार्किंग अभी भी है वैसी की वैसी ही। ये था 422 पे जब मैंने फर्स्ट टाइम इसको रिकमेंड भी किया था उसी टाइम पर अपने इंस्टाग्राम पर, और उसमें मैंने फर्स्ट एंट्री भी की थी। इसमें जो है ये एक लेवल यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है बाइंग के लिए, जो कि है 1600 के आसपास हमारी एंट्री इसमें होगी और हमारा स्टॉप लॉस रहेगा 4050 के आसपास। इसमें आप एंट्री कर सकते हैं एक स्विंग ट्रेड के लिए और सेम इसमें हमारा टारगेट रहेगा जितना हमारा स्टॉप लॉस है, मान लीजिए छः सौ रुपये का स्टॉप, साढ़े छः सौ रुपये का स्टॉप लॉस, उससे डबल यानी 1300 के आसपास का हमारा इसमें टारगेट रहेगा, जो कि हमें इजीली मिल सकता है। प्राइस जो है ऑल टाइम हाई से आ रही है और जिसमें बिल्कुल भी सेलिंग देखने को हमें नहीं मिल रही। जितनी भी सेलिंग एरियाज़ है वो सारे टेस्टेड होते हुए प्राइस नीचे आ रही है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टॉक है टीवीएस मोटर। हालांकि इस स्टॉक में हमारी जो एंट्री है वो ऑलरेडी हो चुकी है आज, लेकिन अभी भी इस स्टॉक में काफ़ी पोटेंशियल बाकी है। इसमें आप मंडे को भी एंट्री कर सकते हैं। मान लो प्राइस साइडवेज ओपन होती है तो, तो एकदम अच्छी बात है, लेकिन थोड़ी बहुत गैप अप भी होती है तो भी आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। आपका स्टॉप लॉस रहेगा यहाँ पर, जो कि हमारा स्टॉप लॉस बनता है 2400 के पास। लेकिन अगर प्राइस कुछ इस तरह से गैप अप होती है तो इसमें बिल्कुल भी एंट्री ना करें, एक रिट्रेसमेंट का वेट करें। जब प्राइस वापस यहाँ तक आएगी तब आप इस पॉइंट पर एंट्री कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट स्टॉक है सीक्वेंट।
ये स्टॉक को भी मैंने इससे पहले रेकमेंड किया था जब ये चलता था सेवेंटी वन रुपीज़ के आसपास, तब इसकी प्राइस थी सेवेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास। उसके बाद से इसने ऑलमोस्ट वन फिफ्टी सिक्स का हाई लगा दिया था। अब इसमें जो प्राइस एक्शन बन रहे हैं वो वापस से एक बुलिश मूवमेंट को शो कर रहे हैं। इससे पहले हमारी एंट्री इस पॉइंट पर हो चुकी है, इस पॉइंट पर भी हमने एंट्री की थी इसी स्टॉक में, जो कि मैंने अपने telegram channel पर भी डाली थी। अब इसमें वापस से न्यू एंट्री तैयार हो रही है, उसमें भी हम एंट्री करेंगे। स्टॉक जो है बार बार एंट्री देता है, हमें बस उसको कैप्चर करते आना चाहिए। अगर इस स्टेप को मास्टर कर लिया ना तो आप एक स्टॉक में बार बार एंटर कर सकते हैं और एग्जैक्ट पॉइंट पर आप उसमें प्रॉफिट बुक करके जब स्टॉक नीचे आता है इंस्टीट्यूशन के साथ आप उसी पॉइंट पर बाइंग कर सकते हैं वापस से, जैसा कि हमने इसमें भी किया था। और एमएमटीसी का एक एग्जांपल है, उसको भी मैं दिखाऊंगा आपको। इसमें भी जो है सब कुछ टेस्टेड है, ऊपर तक कुछ नहीं है। आप इसमें एक ट्रेंड लाइन जैसा मार्किंग भी कर सकते हो इस तरह से। ये स्टॉक बुलिश है, ऑलरेडी इसका ट्रेंड बहुत अप हो चुका है, ऊपर ऐसा कोई भी लेवल नहीं है जो इसको रोक सके। एक पॉइंट इसमें यह हो सकता है कि प्राइस यहाँ से ब्रेकआउट दे, थोड़ा बहुत ट्रैप करे और नीचे आ जाए। अगर इस कंडीशन में प्राइस नीचे आती है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप यहाँ पर वापस से थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड कर दें और इसके नीचे आप स्टॉप लॉस रख लें। पर इसके नीचे आने के चांसेस अगेन बहुत कम है। इसमें जो कैंडल्स यहाँ पर जो फॉर्म हो रही है वो हमें क्लियर कट बुलिश मूवमेंट का साइन दे रही है। तो यहाँ से जब ब्रेकआउट आएगा तो प्राइस यहाँ से कंटिन्यू हो सकती है। ये जो है लॉन्ग टर्म के लिए भी बहुत अच्छा स्टॉक है, इसमें जो है काफ़ी बड़े टारगेट आप अचीव कर सकते हो। जो मैंने एमएमटीसी की बात की उस पर भी एक नज़र डाल लेते हैं कि किस तरह आप एक ही स्ट्रैटेजी को मास्टर करते हो और एक स्टॉक में बार बार एंट्री करते हो, इंस्टीट्यूशन के साथ एंट्री और एग्जिट आप प्लान करते हो। इस स्टॉक में मैंने एंट्री रिकमेंड की थी, ये मार्किंग हमारी अभी भी उधर ही है और इसमें जो हमने यहाँ पर एंट्री की और एग्जैक्टली इसी पॉइंट पर हमने आज इससे एग्जिट की है। वो कैसे की, क्या की, इस सब के बारे में आप अगर जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। इस स्टॉक में मैंने एग्जैक्टली इस पॉइंट पर बाइंग की थी और इस पॉइंट पर सेल किया था। इसका प्रूफ भी मैं आपको दिखा दूंगा। यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट आपको दिख रहा होगा, उसमें आप देख सकते हैं कि आज ही मैंने इस स्टॉक को सेल किया था, यहाँ पर बाय करके यहाँ उसको सेल किया था। तो ये मैंने कैसे किया, ये अगर आप सीखना चाहते हो तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिए और इस वीडियो को आप पंद्रह लाइक तक पहुँचा दीजिए। मैं इस पर भी एक वीडियो बनाऊंगा आगे कि किस तरह से आप ऐसे सारे मूवमेंट कैप्चर कर सकते हो। और मेन हाईलाइट पॉइंट ये है इस स्टॉक का कि मैंने इसमें इस पॉइंट पर एंट्री की थी, यहाँ प्रॉफिट बुक किया था। उसके बाद मैंने वापस इस पॉइंट पर एंट्री की, यहाँ पर मैंने प्रॉफिट बुक किया। वापस इस पॉइंट पर एंट्री करके मैंने यहाँ पर प्रॉफिट बुक किया था और ऐसा ही कंटिन्यू मैंने यहाँ तक किया है। तो ये कैसे किया जाता है ये अगर आप सीखना चाहते हो तो इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आगे भी आपके लिए लाता रहूँगा और उसके साथ साथ हम इन सेक्टर्स के बारे में भी बहुत डीपली बात करेंगे। मुझे काफ़ी सारे लोगों ने ये भी पूछा कि आप nifty bank nifty तो देखते हो, उसके साथ साथ इतने सारे जो है F M C G, media, I T, ये सब क्या है, ये आप इसका एनालिसिस क्यों करते हैं, आपने वॉच लिस्ट में क्यों ऐड करके रखा है।
तो ये जो है गाइज, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, ये बहुत अच्छा टूल है, अपनी, आपकी ट्रेडिंग को ये पूरी तरह से चेंज कर देगा। खुद से आप एक नेक्स्ट लेवल तक ट्रेडिंग कर सकते हो, अपनी एक्यूरेसी को नेक्स्ट लेवल तक लेकर जा सकते हो। इन सबको कैसे यूज़ करना है ये भी मैं आपको आगे की वीडियोज़ में सिखाऊंगा। तो प्लीज़ आज की इस वीडियो का हम लाइक का एम रखते हैं पंद्रह लाइक का, पंद्रह लाइक का ही रखते हैं, छोटा सा ही एम रखते हैं। प्लीज़ इस वीडियो को पंद्रह लाइक तक ज़रूर पहुंचा दीजिए। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्त और फैमिली के साथ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।